जय हिंद दोस्तों, आज बात करने वाले हैं airforce X and Y group का जो कट ऑफ जाने वाला है उसके बारे में। हम बात करेंगे cut off and section cut off कितना जाने वाला है एक्स और वाई ग्रुप के लिए, ठीक है। और साथ में ही बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन का क्या असर रहने वाला है, कौन-कौन सी शिफ्ट्स हैं जिनको फ़ायदा होगा या फिर कैसे इसका नॉर्मलाइजेशन का जो इफ़ेक्ट है वो कैसे पड़ेगा। और अगर आपके फेज़ वन में इतने मार्क्स आ रहे हैं जो तो हम अभी बात करेंगे, अगर इतने मार्क्स के अंदर आ रहा है तो आप फेज़ टू के लिए अपनी तैयारी शुरू कर दें। ये मत सोचें कि मेरे मार्क्स इतने हैं, कम हैं, इसमें में नहीं हो पाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। अभी हम बात करेंगे कितने मार्क्स ज़रूरी हैं, तो अभी हम बात करते हैं। चलो नेक्स्ट है normalisation effect and sectional cut off के बारे में अभी हम यहाँ पे देखेंगे। तो नॉर्मलाइजेशन का इफ़ेक्ट देखा जाए तो फ्रेंड्स, नॉर्मलाइजेशन का जो इफ़ेक्ट जो होगा, यानी जिस शिफ्ट्स में अगर एग्ज़ाम का लेवल हार्ड होगा, ठीक है, और जिस शिफ्ट का सिंपल मतलब इजी जो टाइप होगा उसमें डिपेंड करता है। जैसे किसी शिफ्ट का पेपर हार्ड है तो इसमें हमें फ़ायदा मिलेगा, अगर हमने कम ही अटेम्प्ट किए हैं तो एक दो नंबर का यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन में फ़ायदा मिल सकता है। और साथ ही अगर जिस शिफ्ट का पेपर इजी रहा होगा उस शिफ्ट में ऐसे ही सेम जैसे हार्ड में एक दो मार्क्स बढ़ेगा तो ऐसे ही इजी वाले में एक या आधा मार्क्स जो होता है वो नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट पड़ सकता है। बात करें सेक्शनल कट ऑफ की, तो सेक्शनल कट ऑफ की बात करें यहाँ पे तो जैसा कि लास्ट ईयर जो गया था वो उसी हिसाब से इस बार भी जाने वाला है। जैसे अभी बात करते हैं इंग्लिश की, तो इंग्लिश तो दोनों में कॉमन ही रहती है, एक्स हो या वाई ग्रुप। तो इसमें जो सेक्शनल कट ऑफ जाएगा वो टेन नंबर। एंड बात करें वाई ग्रुप यानी रागा की, तो इसमें आपको फिफ्टीन मार्क्स, ये तो आपको इतना मार्क्स लाना ही है, पास मार्किंग है जो कि सेक्शनल कट ऑफ रहता है, इतना मार्क्स आपको पास होने के लिए ज़रूरी है, लेकिन इतने पे आपका कट ऑफ नहीं जाएगा, ठीक है, कट ऑफ इससे कहीं ज़्यादा जाता है, ठीक है। और बात करते हैं सेम एक्स ग्रुप की, तो ऐसे ही सेम मैथ्स एंड फिजिक्स, ठीक है, तो इन दोनों में ही वही एट पॉइंट फाइव या एट मार्क्स आपका ज़रूरी है। ये सेक्शनल कट ऑफ है एट पॉइंट फाइव से नाइन मार्क्स के अंदर, इतना आपका सेक्शनल कट ऑफ है, इतन-, इतना मार्क्स आपके लिए कंपलसरी है लाना आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन अगर हम कट ऑफ की बात करें वहीं पे, तो कट ऑफ डिफरेंट होता है। बात करते हैं कट ऑफ की, तो फेज़ टू का जो कट ऑफ है वो कितना रहने वाला है। बाई ग्रुप की बात करें यहाँ पे, तो बाई ग्रुप का जो कट ऑफ है वो हम देखेंगे thirty one, thirty one point two five से 31.25 से 32 मार्क्स के अंदर। अगर फ्रेंड्स आपके वाई ग्रुप में 31.25 से 32 के बीच में अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आपको अपनी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए फ़ेज़ टू के लिए, ठीक है। और इसमें अगर कोई ऐसा भी बंदा होगा जिसको सोच रहा होगा मेरा तो इससे एक नंबर कम आ रहा है और मैं एक नंबर थर्टी टू से ज़्यादा आ रहा है, तो ऊपर वाला तो उसका तो है ही चांस पूरा एकदम। जो लो है यानी किसी का थर्टी पॉइंट फाइव हो रहा होगा, थर्टी पॉइंट सेवन फाइव हो रहा होगा, तो वो बंदे भी आपको तैयारी करनी है, क्योंकि एट ए टाइम पता नहीं है कितना कट ऑफ जाएगा, ये अपन अंदाज़ा ही लगा सकते हैं ना इसमें, ठीक है। तो उस बंदे को भी अपनी तैयारी करनी चाहिए। बात करते हैं यहाँ पे एक्स ग्रुप की। तो एक्स ग्रुप की बात करें फ्रेंड्स, तो एक्स ग्रुप का जो कट ऑफ रहने वाला है वो है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव से twenty eight point two five तक, यानी लास्ट ईयर की तरह ही इस बार भी एक्स ग्रुप का जो कट ऑफ है वो 27.5 या 28.5 के बीच में आने वाला है। तो फ्रेंड्स अगर आपके मार्क्स इतने प्लस माइनस वन आप कर लेना अपने हिसाब से, अगर इतने मार्क्स आपके आ रहे हैं तो आपको अपनी तैयारी करनी चाहिए और हो सकता है यही कट ऑफ रहे। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, अपनी तैयारी अच्छे से करो और वीडियो के लिए आप कमेंट करो, कोई डाउट है तो हम कमेंट के हिसाब से आपके लिए वीडियो लेके आएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को SHARE करना। Thank you.